बागेश्वर से क्याबिनेट मंत्री रहे चरंदन रामदास की आकास में निथन के बाद आगामी पाच तारिक को बागेश्वर में उपचना होना है तो वही आठ तारिक को मत करना की चाहिकी वही जनता टीवी की टीम लगातार बागिश्वर में ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रही है। बागिश्वर की जनता से हमने आज से नहीं जब से बागिश्वर में बागिश्वर की जनता के साथ हमारा जो लगाओ है पारिवारिक प्रतेक जो बागिश्वर पूरे जिले की मैं केवल विधान सभा की बात नहीं करूंगा। पूरे जिले के लोगों से हमारा सनेह प्यार बहुत अच्छा है। बहुत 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 बागिश्वर में उठ रहा है। कि कॉंग्रेस पार्टी लगातार दूसरे नमबर पर रहती रही है और बसंत कुमार के वोट और कॉंग्रेस के वोट बिलकर इत्यास रचेंगे। क्या ये जरुत आन पड़ी दोनों खुद को कमजोर महसूस कर रहे थे अधोरे महसूस कर रहे थे। कि नहीं मैं एक यथार्थ वादी व्यक्ति हूं और यथार्थ में हम कभी भी इस तरीके की चीजों को इस तरीके से देखते नहीं है कि हम पीछे की परिस्तितियों के आधार पर उसका मुल्यांकन करें। मैं एक एक जामपल टेस करना चाहता हूं आपने देखा होगा आपकी साइद उम्र मेरे बराबर होगी तो इस हिसाब से मैं बोल सकता हूं कि जब भारत में कंप्यूटर का आगमन हो रहा था तो भारती जनता पार्टी और समाजवाधी पार्टी जो एसी राजनितिक दल थ होते हैं उन परिस्तित्य के आधार पर हमको नेड़ा होता है आज भारत देश में जिस तरीके की राजनितिक दल का जो राज चल रहा है पिसले समय से मैं समझता हूं कि भारत के संभीधान को बचाने की भी आउशकता है भारत में जिस तरीके से लोगों को लड़ा कर लोगों के मन में देश भाव घोल कर राजनिति की जा रही है यह देश के भौश्ची के लिए बेहतर नहीं है मैं समझता हूँ कि वो राजनितिक दल जिसने मात्र दस साल अभी केंद्र में होने वाले हैं और अभी उत्राखंड में यह छटा साल है तो उसका जो कुलबुलाहट है जो हम कहते हैं अगर हम यह कहें कि उसकी जो थीवरता देखी जारी है कि ऐसा लग रहा है कि जब से देश आजाद हुआ उनी का राज चल रहा था बाकि लोगों ने किसी को मेंडेट दिया ही नहीं लेकिन लोगतंत्र की वास्तिक परिवासा यह है कि परिवर्तन होना चाहिए और सत्ता के साथ विपक्स भी मजबूत होना चाहिए यह बहुत जरूरी है क्योंकि विपक्स के भी बहुत सारे दाइतों हैं सत्ता से उनके बनाये हुए कानुनों का जनता के हित्में implementation करवाना ये विपक्स की जिम्मेदारी है और उस जिम्मेदारी के साथ अगर आज मैं सदन में जाओंगा तो मैं अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन भी करूँगा मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ कि आपने जो सवाल पूछा है कि आज ऐसी परिस्तिती क्यों आई ये परिस्तिती आपको भी साबसुत्री दिख रही होगी कि आज जो है उत्राखन परदेश की जिस तरीकी की परिस्तितिया है इस देश में आज आपको मैं बताऊं जो विधायक परतियासी जिनका जो एकस्पैर हो गए हैं बड़े दुरभाग्य और दुख की बात है हमार के जाने के बाद ये पता चलता है कि उन्होंने अपने बेटी को कम मार्क्स के होने के बावजूद भी उन्होंने अपनी बेटी का सेलेक्शन लोग से वायुक से करवाया इस तरीके के जो उनके उपर आरोप लगे तो मैं समझता हूं कि मैं भी आने वाले कल मैं एक लीडर यह बचन में लेता हूँ और इसी सपत के साथ में सदन में बैठोंगा और मैं आपको बता दूँ वास्तों में राजनीती सेवा का सेत्र है और मैं केवल राजनीती में जब से आया हूँ सभी लोग जानते हैं, पूरी बागेश्वर की जनता जानती है, कि मेरा उद्य से सेवा है, और राजनिती सेवा का सेत्र है, मैं पूरे मन बचन और कर्म से सेवा पर ही अर्पित रहूँगा, और बागेश्वर विधान सभा की जनता की सेवा करूँगा, और मैंने इस सेवा क मैंने जब इस एक्विशन को देखा कि उत्राखंड प्रदेश में हम लोग उने पहले तीसरे विकल्प के रूप में और इससे भी बेहतर सोच के साथ आने का परियास किया लेकिन जब हमने आम आदमी पार्टी से चुनाव लड़ा जब हमने बहुजन समाज पार्टी से चु इसका मेजर पार्ट वह आपस में डिवाइड हो जा रहा है दुसरे दो पार्टियों में और भारती जनता पार्टी को उसका दो है बाई-लग प्रॉफिट मिल रहा है बेनिफिट मिल रहा है और उससे इतना बड़ा ब्रहस्टाचार हुआ इसके दोसी एक तरीके से कहा जा तो एक पर्तिभावान न होते हुए जिस ने अपनी पुत्री को रसुकदार होने के नाते नौकरी देने का काम किया और उसके उनकी पुत्री को हमारी बच्चों को हमारे लड़कों को हमारे बेरोजगार बच्चों को वह उस पर्तिभावा से बाहर करने का काम किया ऐसा कॉपूर रूप से निभाए एक पक्स में जाए आप कॉंग्रेस में सामिल हुए और आपका भी ये कहना है कि दोनों का वोट एक साथ आ जाएगा इस पर भी एक सवाल करेंगे लेकिन इस से पहले एक सवाल ये बनता है कि उपचुनाओं है चंदन रामदास के चले जाने के बाद उनकी निधन के बाद एक सानुभूती की बात आती है सिंपेथी का एक माहुल पैदा होता है तो आपकी ये जो लडाई है ये उस सानुभूती से कैसे आप पार पापाएंगे और इसके साथ साथ जो बीजेपी का एक नेटवर्क है उसकी अक्सर बात होती है कि से है या फिर आप अपने किसी एक अलग एजेंडे पर कुछ अलग मुद्दे पर बागेश्वर की जनता से समाध करने का आगे मन बना रहे है अगर अवसर देती है जनता दो देखे मैं भी किसी का बेटा हूं और अगर बात सहानुभूती की जाए तो सहानुभूती हर किस के साथ रहनी चाहिए मानवता इंसान्यत भाईचारा हमारा नेचरल गुण है यह होना भी चाहिए मैं भी किसी का बेटा हूं और पिछले साल सितंबर के महने में मेरे पिताजी की डैथ हो गई है उनकी भी मृति हुई है और उनका भी सपना था कि मेरा बेटा बिधान सभा में जाए और वहां पर लोगों के कल्यान के लिए काम करे पुन्य कमाए अपने बच्चों के लिए पुन्य कमाए और मेरी मा पिछले फरवरी के महने में मेरी मा का ब्रेन हैं यहीं बागेश्वर में हुआ मेरी मा भी बैड रीडन है मैं भी अपने पारिवारिक परिस्तित दो फुर來了 को ःत्र तर्वार को फ्यद्र में आज रहे जो इसा होना चाहिए अगर मनसा नहीं है वो परतिभावान ब्यक्ति जो डिज़र्ब करता है उस pragmatic को वह सब्सक्राइब लागतर चार वार चुने गए और उसके बाद अभी उनकी पत्नी को बीजेपी ने टिकट दिया है लेकिन एक सवाल ये बार-बार आ रहा है जैसे कॉंग्रेस का भी कहना है और आपका भी कहना है कि बीजेपी अपने सत्ता के विस्तार के लिए बहुत आगे चली गए ये उसकी भोग बढ़ती जा रही है लगातार ये बीजेपी पे हमला करते हैं कोंग्रेस के भी कहीं सारे बढ़े नेता कहते हैं लेकिन एक सवाल ये आता है कि अगर बीजेपी अपने विस्तार के लिए एक सिंपेथी को भी माध्यम बनाती है उस पर आगे बढ़ती है तो आप लोगों का जो मरजर है क्या ये संथता के लिए या पद के लिए या फिर एक विवस्ता में आने के लिए ये इस तरह का सवाल भी तो उपता है भारत के लोगपिर ये परधान मंत्री हमारे लाल के लिए के प्राचीर से जो बोलते हैं वो तो कम से कम स्थापित रहना चाहिए मेरी ऐसी धारणा है मेरा देश का परधान मंत्री इतना जिवासी नहीं हो सकता है उसकी कथनी और करनी और कथनी में फरक नहीं हो सकता है मैं सम पता में नहीं आनी चाहिए अब बागेश्वर में आपको बाइद फैमली फॉर्द फैमली नहीं दिख रहा है आपने परधान मंत्री की ही बात न मालने वाले उत्राखंड की जो भारती जनता पाल्टी की संग्ठनात्मक धाचा है वो अपने को अपने अंतरमन को क्या जबाब दे रही है आप जरा उनसे भी सवाल करिए मैं तो समझता हूं कि बाइद फैमली तूद फैमली और फॉर्द फैमली को सतत न चलाने वाली और ऐसी परंपरा को दुतकारने वाल और दूर करने वाले राजनितिक दल को आज भी अपना कंडिडेट बदल देना चाहिए या सरेंडर कर लेना चाहिए एक सवाल ये बनता है कि यह लगातार बहुत पहले कॉंघ्रेस के पास सीट में लगातार बीच में अब लगातार चार बार से बीजेपी के पास आती है तो अपको क्या लगता है कि इन लगातार 13, 14, 15 सालों में बाहटे सब सब्सक्राइब कि कई जाती हैं मेरे चार शेचने हैं ह। और हमारे पास बहुत सारे लोग आते हैं इसको दाम हमारा इस उत्राखंड में चार धाम हैं तो पांच धाम भी हो सकते हैं साथ धाम भी हो सकते हैं आठ धाम भी हो सकते हैं अगर हम बागेश्वर की बात करें जागेश्वर की बात करें बैजनात की बात करें तो उत्राखंड जो दो रिजनु में बटा हुआ है कुमाउं और गड़वाल में कुमावु में भी धार्मिक संस्तान जो प्राकर्तिक रूप से उत्राखंड प्रदेश की ध्रोहर हैं जो विष्ट की जो है भोगोली अगर धार्मिक द्रिश्ट से देखा जाए तो जो विष्ट के परेटन स्थल के रूप में उभारे जा सकते हैं वह स् प्राकर्मिक स्टेट बनाने की बात करते हैं और दूसरी बात में बताओं आपको अगर आप यहां से थोड़ा आगे चले जाएंगे तो चांदी का मुकुट चड़ा हुआ है हमारे बागेस्वर पे अगर इस बागेस्वर पे चांदी का मुकुट चड़ा हुआ है तो उस का सोर्स ही जो है बागेस्वर जिला बन सकता है लेकिन कभी इस नजरिये से किसी ने इस बागेस्वर के बारे में सोचा नहीं बागेस्वर हमारी जन्म भूमी है और इस जन्म भूमी को हम सवारना चाहते हैं इससे आगे अगर आप गरूर चले जाएंगे इस सेत्र में गरू करने का मौका चंदन नामदास जी को चार बार मिलता रहा लेकिन उन्हें वह नहीं सवार पाई और हमने संकल्प लिया है कि एक सेत्र बताया है मैंने केवल आपको कि परियतन के सेत्र में ही इतना सारा डबलब्मेंट किया जा सकता है ऐसे बहुत सारे अन्य सेत्र हैं जो जड जिन प्राकरतिक संसादनों के आधार पर उन जो रिसोर्स यहां पर है उनके आधार पर यहीं के सेत्र के बच्चों को यहां के बेरोजगार नौकों को यहां रोजगार दिया जा सकता है और यहां के सेत्र को डबलब किया जा सकता है खनीच संपता से भर भरपूर आपने स सौप स्टॉन खडिया का नाम सुना है सौप स्टॉन की यहां पर कम से कम सौ माइन हैं हंड्रेट माइन से हैं लेकिन सौप स्टॉन से रिलेटेड एक भी इंडिस्ट्री यहां पर नहीं है जो आप कॉल गेट यूज करते हैं वह सौप स्टॉन से बनता है जो आप पेपर लि इभन यहां तक कि विदेशु में जाता है उसी से कॉलगेट के डबे के अंदर वो जो तुथपेस्ट के डबे के अंदर टुथपेस्ट पैक होकर आता है और उस तुथपेस्ट को आप 50 रुपे में खरीत ते हो तब जाके आप दंतमंजन का काम करते हो आपका साबून उससे काम करने की आफ़शक्ता नहीं पड़ेगी मेरा ऐसा मानना है आखरी सवाल बनता है नोमीनेशन से कुछ दिन पहले ही आप कोंग्रेस में आए है कोंग्रेस में भी कही सारे अमिद्वार के डावेदार रहे होंगे तो नई-nई परिवार में ठीक-ठाक बन रही है ठीक-ठाक और आपने मुझे से कि अभी चाहीं नहीं पला पाया हूं आपको इसके बात को सचारों से रहे हैं, मैं कहता हूँ, स्वक को बदलना ही, संसार को बदलने के बराबर हैं। बिल्कुर खुद को बदलना ही संसार को बदलने के बराबर है और इसके साथ चाथ बागेश्वर को लेकर कई सारी बाते बसंत कुमार जी कर रहे हैं अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा वोटिंग और वोटिंग के बाद जब परणाम आएंगे कि बागेश्वर की जनता क्या फैसला सुनाती है लेकिन अभी तो बसंत कुमार बड़े कॉन्फिटेंट दिख रहे है बागेश्वर से योगेश्राना जनता